हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सरवादिक बोली साड़े 57 करोड रुपे प्रती मैच की है इसी शेत्र के लिए डिजिटल प्रसारण के अधिकार वाले पैकेज B में सरवादिक बोली 50 करोड रुपे प्रती मैच की लगाई गई है इस तरह पास सीजन के कुल 410 मैचों के लिए टेलिविजन राइट 23,575 करोड रुपे में और डिजिटल राइट 20,500 करोड रुपे में भिके हैं पैकेज A और B के प्रसारण अधिकार से BCCI को 44,75 करोड रुपे की कमाई होगी जो की पिछली बार यानि की 2017 से 22 की तुलना में तेट गुनाज जादा है सुत्रों ने बताया है कि अगले दो अलग-अलग मीडिया कमपनियों ने टीवी और डिजिटल मीडिया राइट्स हासिल किये हैं इन कमपनियों के नामों की बारे में अभी अधिकारिक रूप से पता नहीं चल पाया है IPL पेकेज के विजटाओं के नामों की घोशना आक्षन की प्रकिरिया खत्म होने से पहले नहीं कर सकती है 107.5 करोड रुपे प्रती मैच की संयुक्त राशी ने IPL को दुनिया की सबसे महंगी लीगों की सूची मिला कर खड़ा कर दिया है मीडिया राइट्स को चार पेकेज में बाटा गया है A, B, C और D पेकेज A में भारती ए उपमादीप के लिए TV राइट और पेकेज B में इसी रीजन के लिए डिजिटल राइट्स शामिल है पेकेज C में हर सीजन के लिए चुनिंदा 18 मैचों के डिजिटल प्रसारन के राइट्स मिलेंगे जिनमें सीजन का पहला मैच, वीकेंड पर होने वाले हर डबल हेडर में शामवाला मैच और 4 प्लेओफ मुकाबलों को रखा गया है पेकेज D में भारतियों महाद्वीप के बाहर की टीवी और डिजिटल प्रसारन राइट्स को रखा गया है सुत्रों की माने तो सोनी को टीवी राइट्स मिले हैं जबकि डिजिटल राइट्स के लिए जियों ने सबसे बड़ी बोली लगाई है हाला कि अभी तक पार्तिय के केट कंट्रोल बोर्ड यानि की BCCI और IPL की तरफ से इस बात की आधिकारिक पुष्टी नहीं हो सकी है नियमों के अनुसार IPL के पैकेज A के विजिता को अधिकार दिया है कि वो पैकेज B के लिए डाइरेक्ट बोली लगा सकता है यह पता नहीं चल पाया है कि टीवी राइट्स का विजितार डिजिटल राइट्स के लिए लड़ना चाहता है या नहीं जागरुक टीवी के लिए नई दिल्ली से एक खास रिपोर्ट